मुझा जाओ जाओ मुझा जाओ जाओ वोजाए, सबस्थां हो दोजाए, राए जाए नचिता जिएखग, विए अजपगाओ, एंवाए, भाए जाए अपाओ, टराए थाए, टो दोजाए, जञाम्य जए नजगाए, च्छार वाए, टॉचारा1, जजए रहाए, जए भाए, जए जए तूए, आए जजए, मैं रखाओं अपने गाउं के तleapp के किनारे और यह मेरे पीचrint पीछे तलाब है। इस दिखनी रहा होगा और यह जो रचता हैना यह तलाब के बीचों भी जाता है दोनो साइड तलाब हैं। और इस रास्ते की एक खास बात है बताऊंगा तुम भी जाओगे सही बोला मैं इस दोनों साइड रास्ते के ना गाउंवाले हगक के जाते हैं भैंचों पूरा गंद फैला रखें यार आने में हालत खराब जाती है मगर आया हूं दिखा दे रहा हूं कि यहां ऐसा तलाब है यह पीछे यह चट पूजा होता इस पर इसको सिरसोपता बोलते हैं हमारे दर मजते हैं गाउं में आओं हमारे कभी घुमाते हैं तुम्हें भी और चीज़ दिखाता हूं बैक साइड से तलाब का व्यू कैसा है कि यह चुप मर्दों देखा हूं और दिखाता हूं यह दो चोटे चोटे बच्चे यह भी घास का रहे हैं इदर ट्रट्टी करकर के भरक है लोगों ने होड़ो 3जह कर अदर टुमातेजश इसकती है मेरे पीछे यह पुल है यहां के मैं बैठता हूं तलाब के किनारे सांती मिलती है यहां पे बैठने में लॉंडिया वाली सांती मैं समझ लेना दूसरी वाली सांती मिलती है सन्नाटा साइलेंट वाली सांती और यार और कुछ नहीं है यार यह यह बस तलाब है अच्छा लगते हैं यहां बैठने में इसके बाद वह इसा है साला कहां खर्च करेगा यही तर नहीं है इसली ही यहीं है इसा है अट जो सो भूपर शेका यहीं है यहीं है अच्छा नहीं है भे बड़ को गुझा अधर जहीं हैं कि यह मेरे भाई लोग है जो पीछे बैठे हुए है तो आज देखा मौसम बहुत बरिया होड़ा है आसमान काला बिल्कुल खतनाक जहर मौसम है इस मौसम में देखने है था बाड आ रखा है उस इलाके में थोड़ा बैक साइड में तो यह है और कुछ नहीं है यह पीछे जो पेड़ दिख रहा है यह बहुत तगड़ा पेर है यहां से थोड़ा कमजोर दिख रहा होगा मगर बहुत तगड़ा पेर है अज सुबस्पुवा मैं बाग में आ रखा हूं और यह मेरे बाई सब अभी तक मैने मूँ भी नहीं दोआ घूमने आ गया यह जो लॉंडा है मेरे चाचा का लॉंडा है पपजी का नसेरी है फपजी लेने के लिए में बाग में उठा के लिए और कुछ नहीं यह पत्ते तोड़ रहे हैं पत्ते खा रहे हैं और पूरा बाग है पीछे पेरी पेरे आमका और यह सब मेरे भाई है मैं अपनी चछत पे पानी डाल लो इतनी दूप में और बुलोग भी सूट कर रहा हूं तुम्हारे चक्कर से कि दिखा दू मैं कितना मेहनत कर रहा हूं में ये मैं आके चैने करें पापा ने कहीं आलना यार नहीं तो पिटाई पड़ेगी वंखम बे मतलब था झाल झाल